Hello everyone, welcome to my channel DigitalMarketingLand. मैं श्वेता गोयल इस वीडियो आपसे डिस्कस करूंगी E-commerce का एक टॉपिक, Supply Chain Management क्या होता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे उसका प्रोसेस, मीनिंग, Advantages और लास्ट में हम देखेंगे छोटा सा एग्जाम्पल। स्टार्ट करते हैं वीडियो। Supply Chain Management को मैं ब्रेक करके बताऊंगी। supply होता है किसी चीज़ का ट्रांसफ़र करना या टू गिव और प्रोवाइड समथिंग। चैन हो गई आपकी लाइन, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में कितना टाइम लग रहा है, कितनी चैन चल रही है। हम बक्से के पीछे बक्से, बक्से के पीछे बक्से तो हम भी चैन ही बोलते हैं। Management क्या है? The control और ऑर्गेनाइजेशन ऑफ समथिंग। जैसे अगर Management है, Management का क्या है, हम प्रोसेस करते हैं, प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, डायरेक्टिंग करते हैं, स्टाफिंग करते हैं। क्यों? जिससे जो हमारा रिस्क है वो भी असर्टेन है, तो वो डाइवर्सिफाई हो जाए, कम से कम हो, हमारी जो प्लानिंग है वो अच्छी होगी तो हम प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे। तो Management क्या है, कोई भी चीज़ को अच्छे से करना, टाइम पे करना, इफेक्टिवली जिसका रिजल्ट भी आए। तो हमने Supply Chain Management समझ में आया, किसी गुड्स का ट्रांसफ़र हो रहा है इसमें supply. अब इसका हम प्रोसेस देखते हैं। प्रोसेस क्या है, raw material लिया, मैन्युफैक्चरिंग, फिर wholesaler पे गया, फिर रिटेलर, फिर कस्टमर। क्या समझ पा रहे हो आप इससे कि एक मटेरियल या एक गुड को कस्टमर तक पहुंचने में कितने लोगों से या कितने प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। पहले वो raw material था, raw material manufecture हुआ, वो सेमी बना होगा या फाइनल बना होगा, फिर wholesaler के पास आया होगा, फिर रिटेलर के पास आया होगा और अल्टीमेटली कंज्यूमर जिसको वो कंज्यूम करना है गुड उसके पास आया। तो Supply Chain Management एक तरह से बता रहा है कि ऑर्गेनाइजेशन को कितनी मेहनत करनी पड़ती है एक गुड को कस्टमर तक पहुंचाने के लिए। तो हम इसका मीनिंग देख लेते हैं डेफिनेशन में। सबसे लास्ट में है, is the management of flow goods and services and include all the process. Process क्या है आपका, raw material, manufacturing, wholesaler, retailer, ये सब आपके प्रोसेस हो गए। That transfer raw material into final goods. इसमें प्रोसेस में क्या कहना चाह रहा था वो, raw material to final goods. जैसे हमने बात की थी ना कि जैसे raw material था, उसके बाद मैंने आपको मैन्युफैक्चरिंग दिखा दी। तो raw material से बहुत सारी कंपनीज ऐसी होती होंगी जो पहले सेमी raw material बनाती हैं, उसके बाद आपका फाइनल गुड बनेगा, या कह सकते हो आप सेमी फाइनल बनाएंगे उसके बाद आपका फाइनल बनता है। तो उस चीज़ का क्या है, इसमें प्रोसेस इंक्लूड है। इसका मेन पर्पस क्या है, having the right product in the right place at the right time at the right price and in the right condition. देखो कोई प्रोडक्ट है वो बिल्कुल सही होगा आप तभी लोगे, सही जगह पहुंचेगा तभी इफेक्टिव है। अगर मैं दिल्ली की बात करूँ, दिल्ली में भी एक मैंने पर्टिकुलर लोकेशन बता दिया, पर आप दिल्ली में ही कहीं और भेज रहे हो तो मेरा कोई यूज़ कर नहीं है। टाइम पे होना चाहिए, प्राइस सही होना चाहिए, नहीं तो बहुत सारे कॉम्पिटिटर हैं और महंगा होगा तो आपका लोग नहीं लेंगे। कंडीशन टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए, सही कंडीशन में होना चाहिए। It transform the ways company deal with the suppliers, partner and even the customers.
कैसे कर रहा है? अपने पार्टनर्स है, अगर कंपनी में दो पार्टनर है दोनों की रजामंदी से वो काम करेगा। सप्लायर्स है, अगर मैं किसी को आगे सामान बेच रही हूँ, वो मेरा एक तरह से वो मेरा सप्लायर है, वो मेरा भी कस्टमर है, मैं उसको माल बेच रही हूँ तो मैं उसका मार्जिन लगाऊंगी, तो मेरी उससे भी बात होगी। लीडर हो गया, हम बात करेंगे एज अ जो हम कह सकते हैं बिजनेस पार्टनर्स, मैं अपने आगे भेजूंगी वो माल। कस्टमर क्या है, कस्टमर से क्यों, क्योंकि हम कस्टमर की नीड ही जान रहे हैं। अगर मुझे पता है कि कस्टमर की demand ये है, अगर मैं वैसा प्रोड्यूस नहीं करूँगी तो मेरा गुड तो अल्टीमेटली तब भी नहीं बिकेगा। तो it stand for the way companies deal with suppliers, partner and even customer. The goal is not only to improve the efficiency and productivity, but it's also carrying new opportunity for anyone involved. New opportunity है, efficiency और प्रोडक्टिविटी तो हो रही है, न्यू अपॉर्चुनिटी आप ऐसे भी ले सकते हो। देखो <coughs> Supply Chain Management है, इसमें क्या हो रही है, हमारा आपके आपकी एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, efficiency कैसे बढ़ रही है, आप अपनी चीप कॉस्ट कर सकते हो, तो efficiency आ गई क्योंकि आप अपना पैसा बचा सकते हो। अल्टीमेटली आपको कस्टमर की नीड ही पता चल जाएगी। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आपको मार्केट demand पता चल जाएगी तो आप कैप्चर कर सकते हो कि आ, आगे वाला मैं कौन सा थ्रेड है जो मैं उसको रिड्यूस कर सकती हूँ और कौन सी अपॉर्चुनिटी उसको मैं कैप्चर कर सकती हूँ। तो हम Advantages देखते हैं। <coughs> Higher efficiency rate, predict demand as well as act accordingly. तो मोर डायनामिकली फ्लक्चुएट इकोनॉमिक है, इमरजेंसी मार्केट है, शॉर्टर प्रोडक्ट रिक्वायरमेंट है, शॉर्टर लाइफ साइकिल है, वो सब हमें पता चल जाएगा। जो हमारा प्राइस है वो बहुत हाई इफेक्टिव हो जाएगा और अकॉर्डिंग हम उसके रख सकते हैं। Decrease cost effect, improve your inventory system, adjust square space for finish good. तो उससे क्या होगा, डिक्रीज हो रही है आपकी कॉस्ट। अगर आपको पता है ये demand है और आप वही प्रोड्यूस कर रहे हो और वो आपको माल जल्दी से जल्दी ख़त्म हो रहा है, तो आपको वेयर हाउस के लिए जो है फिनिश गुड्स के लिए आपको कम वेयर हाउस की स्पेस लेनी पड़ेगी और भी सब चीज़ें हैं, तो उससे क्या होगा, आपकी कॉस्ट बच जाएगी। Increase increase output, increase output कैसे है, कम्युनिकेशन इंप्रूवमेंट हो जाएगी, फिर शिपिंग का हो गया, ट्रांसफ़र का हो गया, तो आपका अल्टीमेटली आउटपुट इंक्रीज हो रहा है। आउटपुट से क्या रिलेटेड है इसकी सेल्स। अगर मुझे सब चीज़ पता है और मैं वैसे ही गुड प्रोड्यूस कर रही हूँ और मेरे लिंक भी अच्छे हैं, मैं अगर कस्टमर मेरा प्रोडक्ट demand कर रहा है तो मैं उसको अवेलेबिलिटी दे रही हूँ। अब पतंजलि है, पतंजलि का पहले क्या होता था, स्टार्टिंग में आई थी, उसके हम प्रोडक्ट लोग demand कर रहे थे पर अवेलेबल ही नहीं है, तो पतंजलि ने अपने स्टोर्स लिए पर हर जगह उसके प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं थे, तो उससे क्या हो रहा था, उसका जो आउटपुट है, जिसकी सेल है वो इतनी अच्छी नहीं जा रही थी। बट अब क्या है, आप कहीं भी चले जाओ, कोई से भी स्टोर पर चले जाओ, पतंजलि का सेगमेंट होगा या छोटा सा होगा पर होगा, तो आपको प्रोडक्ट मिल जाएंगे। तो अल्टीमेटली वो क्या इफेक्ट करेगा उसकी आउट पे, उस आउटपुट पे, उसकी सेल पे। Increase your business profit level, अल्टीमेटली सेम चीज़ है, कनेक्ट हो रही है आउटपुट से। अगर सेल ज़्यादा होगी तो आपका प्रॉफिट मार्जिन भी ज़्यादा हो जाएगा, प्रॉफिट लेवल ज़्यादा हो जाएगा। चाहे आपने मार्जिन कम रखा हो पर सेल ज़्यादा होगी, आपके मार्जिन भी कम है, तो आप कॉम्पिटिटर को तो बीट कर ही पा रहे हो और अल्टीमेटली आप प्रॉफिट भी अर्न कर रहे हो। Boost cooperation level, boost cooperation level क्या है? Different area of your business, forecast कर रहे हो, रिपोर्ट कर रहे हो, कोटेशंस ले रहे हो, स्टेटस देख रहे हो, ठीक है। Among many others plan in the real time. एक Supply Chain जो नेटवर्क है इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हो तो उससे क्या हो रहा है, आपकी जो कॉपरेशन लेवल है वो बूस्ट हो रहा है। आप आगे की जो प्लानिंग है वो भी अच्छे से कर सकते हो और जो आपकी मार्केट में अपॉर्चुनिटी है वो भी आप ईजिली कैप्चर कर सकते हो, जो आप कह सकते हो डिक्रीज द कॉस्ट इफेक्ट से आप कनेक्ट कर सकते हो। Enhance supply chain network, enhance क्या है, लिंक बन जाते हैं और भी अच्छे, तो आपको जो Supply Chain Management है वो अच्छा हो जाता है और आपका ब्रांड बन जाता है। जब आपका ब्रांड बन जाएगा, आप ईजिली फ्लो कर पा रहे हो, तो अल्टीमेटली क्या होता है, आपका जो नेटवर्क है वो और भी स्ट्रॉन्ग होता चला जाता है। पतंजलि का ही मुझे इसमें एग्जाम्पल देना था कि पतंजलि ने क्या करा, पहले उसका इतनी अच्छी Supply Chain नेटवर्क नहीं था, बट अगर उसने तब Supply Chain Management में आया, Supply Chain नेटवर्क उसने बनाया, तो अल्टीमेटली उसकी जो हुई सेल्स इंक्रीज हुई, क्योंकि उसकी प्रोडक्ट की demand है, demand आई, पर अगर प्रोडक्ट यूज़ करेंगे ही नहीं और अगर मार्केट में प्रोडक्ट अवेलेबल हो गई आसानी से, तो लोग स्विच कर लेंगे दूसरे प्रोडक्ट पे, फिर उसको वो प्रोडक्ट अच्छा लगेगा तो कोई नहीं खरीदेगा। सबसे पहले उन्होंने क्या करा, अपना Supply Chain Management पे फोकस किया, उसको टाइम लगाया उस पर और एनालाइज किया कि मुझे कैसे इसको इम्प्रूव करना है। तो पतंजलि के प्रॉपर स्टोर्स भी हैं और आपको जो उन्होंने मार्जिन रखा, पर demand के साथ साथ अब कंपनीज जो है, जो और आपकी शॉप्स हैं, उन्होंने वहाँ पे पतंजलि का सेगमेंट भी रखा है, तो उससे इम्प्रूव हो गई। अल्टीमेटली क्या हो गया, उनकी सेल बढ़ गई, प्रॉफिट पे भी इफेक्ट पड़ा, उनकी जो उनकी हायर efficiency रेट था उस पर भी इफेक्ट पड़ गया, क्योंकि उन्हें एक्चुअल में पता चल गया कि लोग कैसी demand कर रहे हैं, जिससे अल्टीमेटली क्या हुआ, बूस्ट कॉपरेशन लेवल। तो Supply Chain Management फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया बेसिकली कि ये कंपनी की मेहनत बता रहा है, एफर्ट्स बता रहा है कि कंपनी को एक गुड को दूसरी जगह पहुंचाने में, दूसरी कौन है, कस्टमर पहुंचाने में कितनी मेहनत करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए और, अ, समझ भी आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.